हलो दोस्तों वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल डिके टेकनो 52 मैं दहरमेंदर कुमार और आप देख रहे हैं डिके टेकनो 52 टेक्स रिलेटेड वीडियो लेकर के आपके सेवा में हमेशा सब पर पित रहते हैं दोस्तों और आपका जो कमेंट आया था दोस्तों काफी आडेंस का कमेंट साया था दोस्तों कि हम एक इस्टाग्राम को एकाउंट को बनाए हैं दोस्तों तो उसको प्रोफेशनल मोड में कैसे स्वीच करें मतलब आप अपने एक साधारण इस्टाग्राम एकाउंट को प्रोफेशनल मोड में किस तरह से कनवर्ट कर सकते हैं, उसके फायदे क्या होते हैं दोस्तों, तो उसमें काफी सारा आडियन्स का एंगेज होता है, रीच को आप चेक कर सकते हैं, और बहुत सारा अपडेट नया फीचर आपको प्रोफेशनल मोड में मिलता है दोस्तों, तो एक इस्टाग्राम को प्रोफेशनल मोड एकाउंट में हम कैसे स्वीच करें दोस्तों, वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है, काफी हेलफूल होने वाली है, वीडियो को छोड़के जाईएगा नही देख सकते हैं इसकीन पर recording चल रही है दोस्तों आप इहां देख सकते हैं कि सरपरथम आपको क्या करना है कि instagram आपको खोल लेना है instagram खोलने की बाद इस तरह का interface खुल के सामने आपके आ जायेगा दोस्तों आपको क्या करना है वो एक उपर में logo है और एक तरह का इंटरफेस खुलने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों उपर वे जो 3-line है उसी पर आपको क्लिक कर देना है 3-line पर जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है जैसे आप setting पर click करेंगे दोस्तों इस तरह का interface खुल जाएगा आपको क्या करना है कि account पर आपको click कर देना है दोस्तों account पर जैसे आप click करेंगे दोस्तों तो इस तरह का interface खुलेगा और सबसे नीचे में दो option मिलेगा blue rung से लिखा हुआ दोस्तों blue rang में आपको किया लिखा है पपहले नंबर पे switch to professional account switch to professional account पर आपको click कर देना है दोस्तों जैसे आप switch to professional account पे click करेंगे जिसके नाम से instagram रहेगा दोस्तों उसका photo आ जाएगा इसके बाद get professional tools और न चार बार continue करना है दोस्तों क्योंकि इसके terms and condition को follow करना होता है और accept करना होता है आप किसी तरह का कोई डर या भाए या hopeless नहों दोस्तों इसमें आपको कोई दिकत नहीं continue, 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 then continue करते जाना है चले मैं आपको सामने करके दिखा देता हूं एक बार continue हो गया और दूसरी बार continue हो गया और तीसरी बार continue हो गया और चोथी बार आपको continue हो गया है दोस्तों इसके बाद हाट बेश्टर इजी describe you मतलब आप describe करिए यहाँ आप से पूछ रहा है कि यह मतलब इस्टाग्राम आप बनाए होए है तो उस पर वीडियो क्रियेट करते हैं डिश्टल क्रियेटर है किस प्रकार का आप इस पर काम करना चाहते हैं दोस्तों तो आप यहाँ मन चाहा चुनाओ कर लेंगे दोस्तों सलेक्शन आपको करना है जैसे आपकी इस्विल्टी होगी जैसा आपको एक पास गुण सहूर होगा दोस्तों आप इसमें चुन लेंगे जैसे आप आर्टिस्ट हैं कला कार है म्यूजिसीन हैं गादेया बजाते हैं ब्लॉगर है ब्लॉग बनाते हैं कलोथिंग ब्रांडिंग करते हैं और कम्मुनियूटी करते हैं इसके बाद scroll down करके नीचे आएंगे हम तो यहाँ video creator पर select किये हैं और उपर display on profile मतलब video creator आप select जो select करिएगा और इसके search उपर में जो display on profile है दोस्तों इसको on कर लिजेगा तो यहाँ आपके profile पर एकदम front पर ही दिखेगा मतलब कोई भी audience कोई public आपके count को खोलेगा दोस्तों तो आप क्या है किस हिसाब से काम करते हैं किस विभाग में काम करते हैं तो वहाँ दीखेगा दोस्तों हम video creator set करने के बाद display on profile को on कर लिए हैं दोस्तों अब आपको क्या करना है done पर click कर देना है जैसे आप done पर click करेंगे फिर यह आप से पूछेगा कि are you a creator मतलब क्या आप creator है कि business के लिए है तो business के लिए है तो नीचे आपको click करना है यदि आप creator है तो यू का यू ही रहने दे दोस्तों इसके बाद आपको क्या करना है next पर click कर देना है जैसे आप next पर click करते हैं दोस्तों इस तरह का interface खुल जाएगा यहां लिखेगा कि share login using account center इसके बाद इसको आपको continue नहीं करना है दोस्तों नहीं तो काम गड़बर हो जाएगा आपको not know उपर click कर देना है जैसे आप not know उपर click करेंगे दोस्तों आप देख लीजिए यहां आपको कुछ करना नहीं है हम आपको बताते हैं जैसा जैसा process बता रहे हैं वह इसाब करते जाएगा आपका six step complete हो जाएगा पहले आपको क्या करना है दोस्तों grow your मतलब की audience पर आपको click कर देना है sorry दोस्तों get inspired पर पहले नंबर पर हम देखिए लोग सुरू पहला सीडिप चलता हम चोथे नंबर पर जा रहे हैं sorry दोस्तों get inspired पर आपको click कर देना है जैसे आप get inspired पर click करेंगे हम भहुत सरा instagram का account आजाएगा जिसमें किसी एक को आपको follow कर लेना है ठीक है दोस्तों बाद में unfollow भी कर सकते हैं लेकिन follow unfollow ना करें दोस्तों इससे आपको मतलब कि credit less होता है तो आपको क्या करना है हमें गीता का उपदेश है दोस्तों एकाउंट इसी को हम follow कर लिए है follow करने बद ऊपर में जो आपको right now कची नहीं बोलो रंका दोस्तों उस पर आपको click कर देना है जैसे आप उस पर click करेंगे यहां देखे आपको एक step पुरा हो गया है कि step तो पहले से ही पुरा करके ही देता है two for six step completed ठीक है दोस्तों अब आपको क्या करना है टेलस और goals पर आपको click कर देना है टेलस और goals पर आपको click करना है तो यहां बहुत सारा option आजाएगा आपको क्या करना है call email पर आपको click कर लेना है यहां कहीं जाएगा नहीं दोस्तों इससे आपको कोई परिसान नहीं करेगा professional mode पर दोस्तों आपको next कर देना है, next करने के बाद फिर से कालो emails पर click करना है और done कर देना है दोस्तों, यहाँ आपका step भी पूरा हो गया, आप यहाँ देख सकते हैं, कि three आप six step complete हो गया है दोस्तों, और जो complete हो जाएगों, completed नीचे देगा, और जो complete करना है उपर देना है, अब आपको क्य करना है दोस्तों, कि grow your audience पर आपको click कर देना है, you are got a new tools, you are got a new tools पर आपको click करना है दोस्तों, अब इसी पर setup professional account, मतलब कि यहाँ आपको click कर देना है, your got new tools पर, आप यहाँ क्या करना है, उपर में आपको right now का chin है दोस्तों, उसी पर आपको click कर देना है, click करने बाद आपका यहां भी पूरा हो गया है, ठीक है, अब आपका 4 step पूरा हो गया है, 6 step मतलब की 4 फार, 6 step completed, आप यहां देख सकते हैं दोस्तों, कि मेरा 2 मतलब की और बचा हुआ है, grow your audience, इसके बाद so care your brand, तो हम पहले number पर click करेंगे, grow your audience पर आपको click करना है दोस्तों, यहां आपको घबडाने की जरूरत नहीं है, invite friends बाई पर आपको click करना है, invite friends बाई पर आप जैसे click करेंगे दोस्तों, इस तरह का interface खुल जाता है, मतलब कहीं भी आपको Instagram का जो apps है, उसको share करना है, लेकिन ह आपका वह भी step पूरा हो जाएगा, यहां देखे सारा step आपका पूरा हो गया है दोस्तों, total step आपका complete हो गया है दोस्तों, लेकिन यहां पर अभी एक step, five up, six step मतलब एक step यहां भी चुरा के रखा है दोस्तों, अब आपको क्या करना है, बैक चले आना है, या क्रास पर click कर देना है, ठीक है दोस्तों, घबडाईएगा मत, अच्छी जानकारी चाहिए, तो वीडियो लंबी होगी ही दोस्तों, और जानकारी मिलेगी, तो आप आगे बढ़ेंगे, ठीक है, और आपको क्या करना है, क्रास पर आपको click करना है, अब जो भी आपका account रहेगा दोस्तों आप account पर आजाएंगे, यहाँ देखे, आपका professional mode आन हो चुका है, बन चुका है दोस्तों, लेकिन यहाँ पर उपर में दीख रहा है कि 5 of 6 steps completed, एक step और बचा है, फिर से आप उसको click करेंगे दोस्तों उसी पर, यहाँ देखे, फिर से वहाँ ले आया है ना हमको, यहाँ प आता था, उसी photo को ही real बना सकते हैं, गाना लगा देंगे तो real बन गया, लेकिन देखे, अब तीन बार में complete होता है, मतलब कुछ कहने का मतलब यहाँ है, कि तीन photo बारी बारी से आपको upload करना होगा, अब आपको क्या करना है, इस पर जैसे आप click करेंगे, आपकी gallery खुल जा का caption हो गरा है, hashtag हो गर लगा करका आपको share कर देना है, दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं, कि share हाईसे तो हम जलदी-जलदी कर रहे हैं दोस्तों, लेकिन काफी सारा statement है, तो लंबी तो होगी दोस्तों, तो वीडियो पे बने रहे हैं दोस्तों, हाँ दोस्तों चैनल को please subscribe क लीजिएगा मैं बार-बार कहता हूं क्योंकि वीडियो देखे आप लोग निकल जाते हैं न लाइक करते हैं न सब्सक्राइब करते हैं अब आपको क्या करना है दोस्तों कि यह चला गया है फिर से ओहीं आ गया है मैं पहले बिला हूं कि तीन से चार बार आपको फोटो या व खुल जायेंगी दोस्तों सोरी फिर से आपको क्या करना एक फोटो ले लेना है यहां देखें मैं बाल मान का फोटो ले लिया वाग घिक करना है तीसरी बडर आपको ब्रंट पे क्लिक करना है गैलरी खुल गई है दोस्तों गैलरी एक गजनायक सिद्विनायक गनेश जी का photo ले लिए है और इसके बाद आपको क्या करना है और इसमें song लगा लेना है दोस्तों टेक सोगरा लगा करके आपको क्या करना है सेर पर क्लिक कर देना है यहां देखे सेर हो रहा है दोस्तों भीव पर आपको दिखा देते हैं यहां रिल्स में चली गई है और इसके बाद आपको क्या करना है यहां सेर चला गया है और फिर से आपको उसी पर क्लिक करना है और फिर से फोटो ले लेना है यहाँ देखे मैं बजरंग बली का ले लिया हूं दोस्तों जो कि पंच मुखी महादेव कहे जाते हैं इसमें भी मैं सांग लगा लिया हूं हैश्टेग और कीवर्ट सोगरा लगाने बाद आपको सेयर क चलुआ इसके लिए भी मैं आल्रेडी अच्यूमेंट कैसे आन करते हैं वीडियो बना दिया हूं दोस्तों आई बटन में लिंक मिल जाएगा वीडियो के मतलब के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा उस पर बीजिट करके आप जान सकते हैं दोस्तों अब आपको क् बैक चलता हूं फिर से इसी पेज पर आऊंगा और आप जान जाएंगे कि स्टेप पूरा हो चुका है दोस्तों अब आपको क्या करना है बैक आ जाना है दोस्तों यहां देखे दोस्तों गुड कंडिशन में है यहां देखे प्रोफेशनल डैस बोर्ड आन हो चुका है इस फुस्ट देख सकते हैं, इस्कीन बोट पे, कि वहां आपसन चला गया है दोस्तों, तो इस तरह से professional mode को switch करते हैं, on करते हैं, count बनाते हैं, और six step completed कैसे करते हैं, दोस्तों, इस तरह से हम कर सकते हैं, आप आपको क्या करना है दोस्तों, यहां पे क्या करना है, professional dashboard पे जैसे आप click करेंगे यहाँ से आप अपना पूरा देख सकते हैं statement को जो नया नया update आएगा media के तरफ से आप देख सकते हैं इस ट्राल डाउन करके नीचे आएंगे आप अपना risk देख सकते हैं impression देख सकते हैं सारा कुछ आप इसमें देख सकते हैं दोस्तों और यहाँ देखे मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ आप देखे सारा कुछ दिख रहा है दोस्तों और यहाँ देखे आपको क्या करना है कि फिर से आपको setting पर click करना है दोस्तों और setting पर click करने के बाद आपको क्या करना है कि आपको आज आना है इस पे scroll down करके नीचे आना है दोस्तों और यहां देखे switch account type आ गया है पहले switch account to professional अब account आता था दोस्तों switch करने के लिए बनाने के लिए लेकिन अब क्या रहा है कि switch account type आ रहा है जैसे आप इस पे click करिएगा दोस्तों switch to business account, switch to professional account अब switch to professional account पे जैसे आप click करिएगा दोस्तों तो यहां क्या देखे लाल रंग से लिख रहा है red alert switch to professional account यह यह बोल रहा है लेकिन यह खत्रे का घंटी है दोस्तों आप यहां पहले इसको जो describe किया interaction आपको switch it किया उसको पढ़ने कि switch to professional account when we switch back to professional account in app inside will be turn it up and inside दोस्तों from all your content including or ads will be permanently removed यह बोल रहा है कि यह आप खेल खेल में भी आप अपने professional account को switch account कर लिए है professional account में यह आप उसे आप कर देते हैं जैसे आप इस पे लाल रंग पर click करिएगा वहां आप हो जाएगा जितना real video photo रहेगा जितना like और जितना follower रहेंगे सब वेकार हो जाएगे delete हो जाएगे remove हो जाएगे तो आपका insult पर click करके और यहीं मेरा video था दोस्तों तो I hope कि मेरा video आपको पसंद आया होगा दोस्तों मेरा video पसंद आया है तो video को like कर दें और चैनल को subscribe कर दें दोस्तों मिलते हैं next video में तब तक आप अपना ध्यान रखना दोस्तों और हमसे contact करना चाहते हैं तो इसी DKTecno52 से ही मेरे Instagram ID है वहाँ आप follow कर लेंगे हमसे contact कर सकते हैं और कोई समस्या हो तो comment section में comment करिएगा दोस्तों और प्लीज चैनल को please subscribe जरूर कर लिजेगा धन्यवाद